इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Breaze-L KID Tablet DT is commonly prescribed in children to treat symptoms of allergy such as runny nose, sneezing, itching, swelling, congestion, and watery eyes. यह अस्थमा और त्वचा की एलर्जी के इलाज में भी मदद कर सकता है। बताए गए Dose, समय और तरीके से खाने से पहले या खाने के बाद में यह दवा अपने बच्चे को एक निश्चित समय पर दें। For asthma, prefer giving Breaze-L KID Tablet DT in the evening or two hours before physical activity. Allergy के लिए लक्षणों के शुरू होने के समय के आधार पर इसे सुबह या शाम में देना सबसे बेहतर होता है। अगर आपके बच्चे को दोनों है तो इसे शाम में दें। कुछ नियमित खुराक लेने के बाद आपका बच्चा बेहतर महसूस करना शुरू कर सकता है। हालांकि आपको अधिकतम लाभ सुनिश्चित करने के लिए अभी भी निर्धारित खुराक पूरी करनी चाहिए। इसके अलावा दवा बंद करने से आपके बच्चे की स्थिति और भी खराब हो सकती है। इस दवा से कुछ मामूली और अस्थायी साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे उल्टी, डायरिया यानी कि दस्त, मिचली आना, चक्कर आना, मुंह सूखना, रैश और सिर दर्द। आपके बच्चे के शरीर को इस दवा की आदत लगने के बाद यह साइड इफेक्ट कम हो जाएंगे। हालांकि अगर यह प्रभाव बने रहते हैं या आपके बच्चे को परेशान करते हैं तो बिना देरी किए अपने बच्चे के डॉक्टर से बात करें। अगर आपका बच्चा पहले से ही कोई दवा ले रहा है तो अपने बच्चे के डॉक्टर को बताएं। इसके अलावा एलर्जी, हृदय की समस्या, blood disorder, vascular disorder, birth defects, वायुमार्ग से संबंधित बीमारी, फेफड़ों से जुड़ी समस्या, त्वचा से जुड़ी समस्या, लिवर इम्पेयरमेंट और किडनी की खराबी होने सहित अपने बच्चे की अब तक की पूरी मेडिकल हिस्ट्री को बताएं। यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने में महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।